प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आपका स्वागत है। हम बात करेंगे दैनिक दिनचर्या में प्रयोग होने वाले कुछ ऐसे वाक्यों की जिनका मतलब, जिनका अर्थ अपने सही मूल अर्थ से कुछ हटके होता है। जैसे कि उसने मुझे इतना जोर का चांटा लगाया कि मेरा मुंह लाल हो गया। आम के आम गुठलियों के दाम, या फिर और अन्य ऐसे कई वाक्यांश जिनका प्रयोग हम करते हैं अपनी भाषा को और सुंदर बनाने के लिए। इन वाक्यांशों को कहते हैं MUHAVARE. मुहावरों का सामान्य अर्थ नहीं होता, विशेष अर्थ होता है। उदाहरण देखिए, पेट में चूहे कूदना। पेट में चूहे कूदने का यह अर्थ नहीं है कि आपके पेट में वस्तुतः चूहे कूद रहे हैं, उसका अर्थ होता है कि आपको बहुत तेज भूख लगी है। इसी प्रकार फूला ना समाना। फूला ना समाने का यह अर्थ नहीं है कि आप फूलकर मोटे हो गए हैं, इसका मतलब है बहुत प्रसन्न होना। तो बच्चों, जब कोई वाक्यांश अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करता है तो उसे मुहावरा कहते हैं। आइए कुछ MUHAVARE और उनके अर्थ इस वीडियो के द्वारा समझें। MUHAVARE. कक्षा में प्रथम अप आने पर रोहन फूला ना समाया, अर्थात कक्षा में प्रथम आने पर रोहन बहुत खुश हुआ। राजेश ने ऊंची इमारत देखकर दांतों तले अंगुली दबा ली। राजेश को ऊंची इमारत देखकर बहुत आश्चर्य हुआ। किसी वाक्य में कुछ शब्दों का समूह जब कोई वाक्यांश विशेष अर्थ प्रकट करे तब वह मुहावरा कहलाता है। कुछ MUHAVARE तथा उनका वाक्य प्रयोग। पेट में चूहे दौड़ना, बहुत भूख लगना। विद्यालय से आते ही अंकुर के पेट में चूहे दौड़ने लग गए। बाएं हाथ का खेल, आसान काम। गणित के कठिन सवाल निकालना तान्या के बाएं हाथ का खेल है। नाक में दम करना, बहुत परेशान करना। शैतान अजय ने अपनी माँ की नाक में दम कर दिया। दांत खट्टे करना, हरा देना। सचिन की टीम ने विरोधी टीम के दांत खट्टे कर दिए। आग बबूला होना, बहुत गुस्सा होना। रोहन की शैतानी से टीचर आग बबूला हो उठी। पानी पानी होना, बहुत शर्मिंदा होना। चोरी पकड़े जाने पर दिव्यम शर्म से पानी पानी हो गया। घोड़े बेचकर सोना, बहुत गहरी नींद में सोना। रवि को अपनी परीक्षा की कोई चिंता नहीं है, वह घोड़े बेचकर सो रहा है। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। आम तोड़ने के लिए पेड़ पर चढ़े लड़के माली को आते देख नौ दो ग्यारह हो गए।
लाल पीला होना, बहुत गुस्सा होना। कांच की प्लेट टूट जाने पर माँ रामू काका पर लाल पीली होने लगी। मुंह की खाना, पराजित होना। हॉकी मैच में हिमाद्री टीम ने अरावली टीम से मुंह की खाई। अन्य MUHAVARE, ईंट से ईंट बजाना, नष्ट कर देना, चूड़ियां पहनना, कायर बनना, आंखों का तारा, बहुत प्यारा, चार चांद लगना, बहुत सुंदर लगना, अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारना, जानबूझकर संकट में पड़ना, आंख दिखाना, क्रोध करना, आकाश से बातें करना, बहुत ऊंचा होना, बहुत शोर करना, दाल में काला शक होना, हाथ मलना, पछताना। तो बच्चों, यहाँ हमने सीखा कुछ MUHAVARE, उनके अर्थ और उनका वाक्यों में प्रयोग। इसी प्रकार से आपकी पुस्तिका में भी एक लंबी सूची दी गई है मुहावरों की, उनके अर्थ की और उनके प्रयोग की। इन सभी मुहावरों का प्रयोग आप अनुच्छेद लेखन में, पत्र लेखन में और चित्र वर्णन में बखूबी कर सकते हैं, परंतु उससे पहले आपको अपनी पुस्तक में दिए अभ्यास को करना होगा। तो चलिए अब आपकी बारी। धन्यवाद।